दोस्तों यहां पे एक बार कमेंट करके बता दीजी ओडियो विडियो यहंपे किलियर रेकिनी थोड़ा सा इश्यू अ रहा था उसके लिए हम आप इशाहेंगे अब यहां पे सब किलियर कर लिये गए गया है तो एक बार आप लोगों से भी यहाँ पर थमसप करके बता दीजिए कि ओडियो वीडियो के लिए रहे कि नहीं थोड़ा सा टेक्निकल इशू आने के कारण दोस्तों यहाँ पर वीडियो में थोड़ा प्रॉब्म था उसको सॉल्ब कर लिया गया है साउंड नहीं आ रहा है साउंड अब के लिया रहे आप देख लीजिए सब यहाँ पर साउंड आ रहा है कि नहीं थीक है सर शिवानी कर्मा तो दोस्तों हम मापी चाहेंगे थोड़ा सा टेक्निकल इशू था इसलिए अब इसको सॉल्ब कर लिया गया है तो अब हमें शेशन को स्टार्ट करेंगे दोस्तों जैसे की जो हमारा डेली का लैब टेक्निशन हमस्की कोशन सीरीज की 77 वीडियो है दोस्तों इससे पहले 76 वीडियो हम कबर कर चुके है जो आप हमारे चैनल प्लस स्टेडी आईक्यू की प्लैलिस्ट है उसमें जाके आप देख सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों इस सेशन में बहुती इंपोर्टेंट कोश्चन हमने सामिल किये है रुपाल राहोल कुमार गोतम हाई सभी का यहाँ पर स्वागत है जितने भी यहाँ पर जुड़ चुके हैं सौर्ट सा है यहाँ पर दोस्तों नॉटिस देना चाहेंगे बहुती इंपोर्टेंट यहाँ पर टू फिप्टी मोश्ट इंपोर्टेंट कोश्चनों का एक पीडियाप तैयार किया हुए अगर आप गुरुफ आप के लिए या फिर कोई भी लैप टेक्निक्शन के कॉम्पेटेटिब इकजाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुती इंपोर्टेंट है मात्र इसका 49 जो प्राइज रखा गया है और आप इसको 49 रुपे में पर्चेस कर सकते हैं पर्चेस करने के लिए श्र्श्री जो फोर त्वर वाटसरेंबर दिया है इस पे आप मेसेश कर सकते हैं मेसेश करने के बाद दूस्तो आपको 49 रुपे रुपे है करना है गूगल पर फॉन पर किसी से भी कर सकते और स्कीन सोट भीज नै इसकी insert बेजने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछी समय में PDF एबलेवल करा दिया जाएगा बहुत important question है दोस्तों अगर आप better preparation करना चाहते है तो इसको sound clear है सभी का यहाँ पे start करते हैं दोस्तों session को थोड़ा सा जो issue आया उसके लिए हम मापी चाहेंगे तो आप यहाँ पे clear कर लिया गया है सब अभी यहाँ पे first question आपके सामदे है दोस्तों this substance which can induce antibody formation by themselves and can react specifically with the antibodies are known as तो दोस्तों इसमें पूछा गया है कि ऐसे substance जो antibody का यहाँ पे formation करते है और एक specifically जो antibody के साथ यहाँ पे दोस्तों क्या करते है रियक्ट करते है तो उनको क्या कहते है यह पूछा गया है यह option है complete antibody कहते है या फिर complete immunity कहते है या complete agglutinin कहते है या फिर complete antigen कहते है जली से comment करके बता दीजिए पूछी important question तो ऐसे ही question आपको exam में देखने को मिलते है जली से सभी लोग यहाँ पे comment करें और इस session में जो नए है दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और जो भी session से जुड़े हुए है दोस्तों सभी यहाँ पे like जरूर करें session को यहाँ पे first question का यहाँ पे answer सभी का आना चाहिए दोस्तों फिर हम next question देखेंगे first question आपकी screen के सामने है दोस्तों तो यहाँ पे answer आना start हो गए दोस्तों तो first question का यहाँ पे answer राहुल कुमार गोतम यहाँ पे भी बोल रहे हैं paramedical and nursing academia D. अनिल मोरिया है यहाँ पे D. शिवानी कर्मा D. सभी लोग यहाँ पे answer करना है और यह दोस्तों self analysis की रिये भी रहेंगे last में हम देखेंगे आप कितना score करते हैं बहुत important question है दोस्तों और topic बाज इस session चल रहा है दोस्तों तो जैसे भी antigen, antibody से related दोस्तों हम इस session को start किया है इसमें जो session में दोस्तों most important question सामिल किये गए हैं lab technician के लिए competitive exam के लिए तो सभी का answer जो लगबग आ रहा है शिवानी कर्मा डी जितेन डी डी चीकू राजपूर डी तो दोस्तों इसमें पूछा गया है the substance which can induce antibody एक formation by themselves and can react specifically with the antibody are known as एसे substance जो antibody के formation में help करते हैं या इनके कारण दोस्तों antibody का formation होता है वैसे substance और जो specifically जो antibody के साथ यहां पर reaction करते हैं react करते हैं वैसे substance को क्या कहते हैं तो वैसे substance को कहते हैं दोस्तों complete antigen क्या बोलते हैं ऐसे substance को complete antigen यानी D option दोस्तों आपका यहां पर right हो जाएगा तो जितने लोगों ने दोस्तों यहां पर D option यहां पर choice किया है तो उनका यहां पर right हो जाएगा next question देखेंगे next question है when a soluble antigen combined with its antibody and the antigen antibody complex form an insoluble product such type of reaction are cold तो दोस्तों थोड़ा सा lengthy question है लेकिन एक से दो बार पढ़ने पर दोस्तों यह clear हो जाता है जैसे कि इसमें पूछा गया है बैने soluble antigen एक soluble antigen combine करेगा with its antibody के सान और antigen antibody complex का formation करेगा uninsoluble product कैसा दोस्तों? insoluble product का such type of reaction are cold तो ऐसी जो reaction होती है दोस्तों जिसमें soluble antigen combine करता है antibody के सान और antigen antibody complex बनाता है insoluble form में product में उस type की यहाँ पर reaction को क्या कहते हैं? A option है agglutination B है precipitation C है flocculation और D है ionization तो सभी यहाँ पर comment करके बताएं second number के question का answer यहाँ पर आना start हो गया है शिवानी कर्मा यहाँ पर A बोल रही है अनिल, मोर्यबी, चीकू, राजफूत A, माही A और सभी लोग यहाँ पर comment करना है दोस्तो और self analysis करना है थोड़ा सा lengthy question है लेकिन एक दो बार में अगर हम पढ़ते हैं तो दोस्तो वो clear हो जाता है इसमें पूछा गया बैने soluble antigen यानि एक soluble type का antigen combine करेगा with antibody किसान और antigen antibody complex का formation करेगा insoluble products such as type reaction यानि ऐसी reaction को वो क्या कहते है तो ऐसी reaction को दोस्तो precipitation reaction कहते है क्या कहते हैं दोस्तो B option आपका यहाँ पर write होगा तो भूस से लोगा यहाँ पर जो A option बोल रहे हैं यहाँ पर सिर्फ जिनोंने canal more रहे हैं जिनोंने B option यहाँ पर write किया है और सभी लोग यहाँ पे दूस्टोN session को share करते रहे और session को like करना भी न भूले तो दोस्तोN आपके लिए registration चलाया जा रहा है और सभी जिस जो session से जड़े हुए है उतने अभी लोगोंने दोस्तोN session को यहाँ पे like नहीं किया है तो session को ज़रूर like करें दोस्तोN तो यहाँ पर जो question आपको clear हुआ फिर हम next question देखेंगे दोस्तो तो इसमें जो पूछा गया था कि एक soluble type का antigen क्या combine करता है कौन सी antibody के साथ और antigen antibody जो complex formation करता है sorry और वैसे टाइप की reaction को क्या कहते हैं दोस्तो वैसे टाइप की reaction को यहाँ पर precipitation कहते हैं तो clear हुआ दोस्तो यहाँ पर B option आपका यहाँ पर right हो जाएगा थोड़ा समझादो इस question को तो दोस्तो जो antigen antibody जो reaction होती है दोस्तो antigen antibody reaction में आपको precipitation reaction, flocculation reaction और agglutination reaction यह आपको देखना होती है जिसमें जो आपका immunology से दोस्तो समझादेते question है तो precipitation reaction में क्या होता है कि एक ऐसा antigen दोस्तो क्या करता है एक ऐसा antigen जो soluble type का होता है और वो combine करता है एक antibody के साथ और एक antigen antibody complex का formation करता है जो क्या होता है इंशॉलिबल होता है और दोस्तो ऐसी reaction को क्या कहते है precipitation reaction कहते हैं तो इसका जो lecture भी दोस्तो हमने upload किया है उसको आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर जादे इसको deep में यहाँ पर describe नहीं किया जाएगा तो बी ओप्शन दोस्तो यहाँ पर write हो जाएगा next question देखेंगे next question है the substance which are formed in the serum and tissue fluid in the response to an antigen are known as तो दोस्तो यहाँ पर पूछा गया है ऐसे substance जो कहाँ पर दोस्तो सीरम और टिशू फ्लूड में antigen के response में यहाँ पर formation होता है वैसे substance को क्या कहते हैं थाट का answer दीजिए paramedical nursing academy में बोल रहा है A the substance which are formed in the serum and tissue fluid the response to an antigen तो दोस्तो ऐसे substance को क्या कहते हैं दोस्तो जो antigen के response में produce होते हैं serum या टिशू फ्लूड में बहुत ही simple question है A option है आपे antibody B है immunity C है antigen और D है agglutinogen तो दोस्तो antigen क्या होता है थोड़ा सा हम समय लेते हैं antigen हमारी body के लिए क्या होते हैं foreign particle होते हैं क्या होते हैं foreign particle होते हैं कोई भी foreign substance जब हमारी body के अंदर दुस्तो introduce होते हैं और उनके against में दोस्तो हमारी body क्या करती है एक substance कहाँ पर production करती है वो substance क्या कहलाता है उनके against में जो immunity प्रडूस कराते हैं उन substance को कहते हैं दोस्तों antibody तो antigen जब हमारी body में कोई भी substance यहाँ पर जो foreign particles होते हैं जो हमारी body में introduce होते हैं तो उनके against में हमारी body क्या करते हैं दोस्तों antibody का formation करती है तो यहाँ पर clear हुआ दोस्तों तो जिनके against जो antigen के against foreign particles होते हैं दोस्तों वो antigen कहलाते हैं और जिनके against foreign particles के against जो हमारी body जो substance produced करती है उनको antibody कहते हैं दोस्तों और इस में इस question में जो पूछा गया है the substance which are formed in the serum and tissue fluid in the response to an antigen are known as यानि ऐसे substance जो antigen के दोस्तों antigen के against यहां पर production होता है serum and tissue fluid में उनको क्या कहते हैं तो antibody कहते हैं antigen के against क्या होगा formation दोस्तों antibody का formation होगा यानि ए ओप्सन आपका यहां पर right हो जाएगा next question देखेंगे next question है fourth number का immunoglobin terms is used for तो दोस्तों जो immunoglobin है वो terms किसमें used किया जाता है A option है antibody में, B है immunity में, C है antigen में और D है agglutinogen में तो जली से यहां पर comment करके बता दीजिए दोस्तों कि immunoglobin जो terms है वो किसमें used किया जाता है antibody के में या फिर immunity में या फिर antigen में किया agglutinogen में अभी भी दोस्तों जितने आप session से जुड़े हुएं अभी यहां पर session को आपने लोगों ने like नहीं किया है तो यहां पर please like करने में किया जाता है दोस्तों अगर आप लोगों के लिए यहां पर session चलाया जा रहा है तो session को like कर दिया करो और कुछ नहीं तो यहां पर clear हुआ दोस्तों जो शबी का answer आना यहां पर start हो गया है पेरमेंडिकल नर्सेंग अकेडमिया ए बोल रहे है एनल मोल रहे है ए माही ए शिवानी कर्मा ए चीकु राजपूत ए शंगीता यहां पर मरा भी ए तो दोस्तों यहां पर सभी का answer आ रहा है antibody यानि A option तो immunoglobin जो terms यूज किया जाता है दोस्तों वो antibody के case में यूज किया जाता है अगर हम बात करनें दोस्तों human body में दोस्तों 5 types की immunoglobin प्रजेंट होती है 5 types की antibody प्रजेंट होती है IgM, IgD, IgE तो यह दोस्तों यहां पर 5 types की यहां पर antibody कौन-कौन सी होती है दोस्तों immunoglobin A यानि IgA, IgM, IgD, IgE तो यह दोस्तों हमारी human body में प्रजेंट होती है और यह दोस्तों जब भी हमारी foreign particle हमारी body में introduce होता है तो उनके against में दोस्तों produce होती है तो शिवानी कर्मा बोलने हैं शवी पिलीस लाइक करें तो session को like कर दिया करो आई लोगो तो यहां पर A option right हो जाएगा, next question देखेंगे दोस्तों next question है most antibodies are found in the form of तो जो most antibodies होती है दोस्तों किस form में आपे found होती है यह option है यू-globin, यू-globulin में या फिर pseudo-globulin में या फिर cryoglobulin में या फिर immunoglobulin में तो दोस्तों किस form में आपे most antibody होती है तो दोस्तों हम आपको बता दें सिर्फ दो form में ही दोस्तों गामडे आपना बोला जो चीकू-राजफूत तो फाइब टाप्स के antibody होती है IgG, IgA, IgM, IgD और IgE गामडे बोल सकते हैं पूरा यहाँ पे short में तो यहाँ पे clear होना चाहिए दोस्तों सभी का और अभी शभी लोगों ने अभी भी यहाँ पर session को like ने किया है तो like कर दे और यहाँ पे most जो antibody होती हैं दोस्तों सिर्फ दो form में यहाँ पे अगर हम बात करें antibody किस form में रहती हैं दो form में रहती है एक immunoglobin form में और एक u-globulin form में यानि जो most antibody होती हैं दोस्तों वो जादेतर u-globulin form में होती हैं यानि ए अप्षन यहाँ पे राइट हो जाएगा most जो antibody किस form में रहती हैं दोस्तों u-globulin form में और तो दो type में ही होती हैं दोस्तों दो form में होती हैं एक immunoglobin form में एक u-globulin form में तो most antibody जो होती है वो U-glovin form में होती है यानि A option आपका right हो जाएगा यहाँ पर fifth का A option right होगा दोस्तों सभी का next question देखेंगे next question है तो दोस्तों इसमें पूछा गया है कि जो term यूज किया जाता है immunoglovin का जिसको हम short form में IG बोलते है वाज प्रपोश्ट वाई दी expert कमिटी थी जो WHO के दुवारा वो कब इसको यहाँ पर प्रपोश्ट किया गया था accept किया गया था इसके दुवारा तो किस सन में किया गया था A option है 1947 में B है 1964 में C है 1945 और D है 1999 जली से यहाँ पर comment करके बता दीजिए कि जो World Health Organization है दोस्तों जो expert एक कमिटी ने यहाँ पर immunoglovin जो IG को यहाँ पर terms को यहाँ पर accept किया था तो किस सन में यहाँ पर दिया था दोस्तों सभी यहाँ पर answer आना चाहिए सभी का बहुत important question है दोस्तों ऐसे ही question हमेशा देखने को मिलेंगे आपको यहाँ पर किस सन में दोस्तों एक expert कमिटी ने हमें World Health Organization की ती जो immunoglobin जो terms को यहाँ पर फिर पोश्ट किया गया था इसके दोवारा दिया गया था तो वह 1964 में दोस्तों B option यहाँ पर right होगा 6 का B 6 का यहाँ पर B होगा दोस्तों sorry थोड़ा यहाँ पर गले में थोड़ा problem हो रहा है दोस्तों जिसमें बोलने में बहुत दिक्कत हो रही है उसके लिए माप ही चाहेंगे तो यहाँ पर जो terms दिया गया था दोस्तों World Health Organization की जो expert जो committee थी तो वो 1964 में दोस्तों दिया गया था immunoglobin जो हम यूज करते है IG तो यहाँ पर 1964 यहाँ नहीं B option आपका यहाँ पर right हो जाएगा next question देखेंगे next question है following are the example of immunoglobin except तो दोस्तों दिये गए यहाँ पर options में जो किसके immunoglobin के example है सिर्फ एक को छोड़के वो एक कौन सा है दोस्तों जो immunoglobin का यहाँ पर example नहीं है simple question है दोस्तों A option है myeloma proteins B option है cryoglobulins और C है antibody और D है antigens तो दोस्तों दिये गए options में से कौन से यहाँ पर सभी यहाँ पर immunoglobin के यहाँ पर example है सिर्फ accept यहाँ पर accept means यहाँ पर सिर्फ सिवाए एक के तो सभी का answer यहाँ पर आने लगा seven number के जो question है दोस्तों शिवानी कर्वाँ यहाँ पर D बोल रहे हैं mahi D, anilmori D shima c और chiku raajpur D तो दोस्तों हम बात करें किस myelomom proteins होती है दूस्तों A b क्या होते हैं immunoglobin antibody यानि antibody के एक example होते है b option cryoglobulins cryoglobulins भी क्या होते हैं दोस्तों immunoglobulins होती है c option antibody a, b, c immunoglobulins के यहाँ पर example है बाकि अगर d है दोस्तों तो यहाँ पर यह wrong हो जाएगा यानि D option आपका यहाँ पर right तो दोस्तों D option क्या है दोस्तों antigen antigen क्या है immunoglobulins नहीं है यह immunoglobulins का example नहीं है तो D option आपके यही पूछा गया था कि दिये गए options में से यहाँ पर immunoglobulins के example है सिर्फ एक को छोड़के तो वो एक कौन सा है दोस्तों antigen यानि D option आपका right हो जाएगा सभी का यहाँ पर D आया और next question देखेंगे दोस्तों next question है the antibody molecule how much identically heavy chain contents तो दोस्तों जो antibody molecules होते है उसमें कितनी हाँ पर identically heavy chains content होती है A option है 2 B option है 3 C है 4 और D है 6 तो यहाँ पर जली से comment करके बता दीजिए दोस्तों जो antibody molecules होते है उसमें जो identically heavy chains कितने content करती है paramedical nursing academia admin number का यहाँ पर 2 बोल रहे है यानि A option अनिल मोरे A, शिवानी कर्मा A, छीकु राजपूत A, माही A तो सभी का लगवग दोस्तों A option आ रहा है तो हम बात करें antibody molecules की दोस्तों तो उसमें identically जो heavy chains content करती है वो 2 heavy chains होती है दोस्तों identically कितनी जो 2 heavy chains content करती है तो दोस्तों जो heavy chains हो या light chain हो तो एक ही types की या तो वो alpha type की होंगी या beta type की होंगी तो एक ही types भी वो content करती है तो जो identically जो heavy chains होती है दोस्तों यहां पर number of कितनी होती है तो 2 होती है कितनी होती है 2 तो दोस्तों यहां पर यह option आपका राइट हो जाएगा एडवे नमर के question का दोस्तों यह option है यह पर राइट होगा next question देखेंगे दोस्तों next question है दोस्तों the 2 heavy chains are held together by तो दोस्तों जो antibody में जो 2 heavy chains होती है वो एक दूसरे से यहां पर किससे held होती है किससे बनी होती है यह option है disulfide bond से भी है trisulfide bond से c है monosulfide bond से यह all three above जल्दी से आपके comment करके बता दीजिए दोस्तों कि the 2 heavy chains यहांनि जो antibody की जो 2 heavy chains होती है वो एक दूसरे से किससे बनी होती है disulfide bond से trisulfide bond से monosulfide bond से यह all three above तो सभी का यहां पर आना इस्टार्ड हो गया पैरामेडिकल नर्सिंग एकेडमिय आपर सबसे फास्ट आंसर करते यह option बोल रहे हैं अनिल मोर्य ए माही ए चीकु राज़वूत सभी का आंसर दोस्तों लगबर ए आ रहा है तो दोस्तों जो antibody molecules में जो two chain होती हैं heavy chains होती हैं वो एक दूसरे से diosulfide bones से यहां पर wind होती हैं यानि nine number का जो question है उसका a option आपका right हो जाएगा सभी जो answer कर रहा है यह सभी का यहां पर सही है next question देखेंगे दोस्तों इस session का यह last question है culture media is used of mtb यानि micro bacterium tuberculosis जो बैसिला होता है दोस्तों तो यहां पर कौन सा culture media use करते हैं mtv की case में दोस्तों जली से comment करें के बता दीजिए nursing, paramedical and nursing academy यहां पर a बोल रहे है lj media और सभी लोग comment करें sema more a, anil more a, जेते हैं निकुम यहां पर b बोल रहे है mahi b, lj media use करते हैं दोस्तों mtv के case में तो सभी का यहां पर a option right हो जाएगा तो मेकों की अगार की हम बात करते हैं दोस्तों तो यह differential media है यह differentiate करने के लिए यूज करते हैं और दोस्तों जो blood अगार जो nutrition media है तो आपको इनके बारे में दोस्तों जो हमारा culture media से related एक lecture upload है पहले से जो आप microbiology की जो playlist है उस section में जाकर आप देख सकते हैं तो culture media का हमने lecture दोस्तों पहले से upload किया हुआ है culture media के बारे में अगर किशी भी प्रकार का doubt है तो वह आप lecture देख सकते हैं कि सभी का answer lj media एनी a option सभी का right हो जाएगा और दोस्तों अभी भी जितने session से जुड़े हुए अभी तक उन्होंने like नहीं किया है पता नहीं क्या जिन लेके बैटे हैं तो भाई लोगो like कर दिया करो यार क्यों परेशान करते हो like करने में क्या जाता है अगर आपको session अच्छा लगए तो दोस्तों जरू like करें और यहां पर session को यहां पर share भी करते रहा करो सभी का answer दोस्तों यहां पर आग चुका है तो आपको एक बार यहां पर बता दीजिए comment करके session कैसा लग रहा है आपको किसी भी पिरकार का अगर इस session से doubt है तो वो आप comment box में comment करके पूछ सकते हैं कभी भी और सिर्फ आप लोगों के लिए session चलाया जा रहा है आप यहां पर like आना start हो गई है सभी यहां पर like कर रहे हैं अभी सभी लोगों ने आपर कसम खाई थी कि हम like नहीं करेंगे session को तो thank you है सभी का आप इस session से जुड़े थोड़ा सा यहां पर स्वास्त अभी मोसम थोड़ा गड़वर चल रहा है मोसम change होने के कारण दोस्तो क्या स्वास्त थोड़ा ठीक नहीं है तो बोलने में भी थोड़ा गले में दिक्कात हो रही है फिर भी यहां पर कॉसिस करते हैं कि आपको better way में आपर समझाने की कॉसिस करें लेकिन कभी-कभी वो यहाँ पर मुसम अभी थोड़ा चेंज है उसके कारण भी सभी जगे दुस्तो स्वास्ते यहाँ पर ठीक नहीं चल ला है चीकु राजपूच अच्छा लग रहा है सर कोशन भी भहुत अच्छा है ठेंग्च उशर आपके लिए यह मेनत की जा रही है दूस्तो अगर आप यहाँ पर सभी सपोर्ट करेंगे तो हम और अच्छे वे में better way में समझाने की कोशिस करेंगे और नई-ई-ई जो टेक्निक टेकनलोजी का यूज करके दूस्तो हम आपको better way में समझान की कोसिस करेंगे और दुस्तों इसमें आपको free of post ये classes प्रवाइट कराई जा रही है इसका कोई आपको payment नहीं करना है वसे यहाँ पर दुस्तों जादे से जादे लोगों को यहाँ पर share करना है session को और support करना है थोड़ा सा रुपाली कुश्वा thank you sir welcome dear सबी हाँ पर support करते रहें एसा ही थोड़ा सा सिरू में जो technical issue आया था उसको हमने solve कर लिया है और जो भी आपको question करना है दोस्तों हमसे आप पूछ सकते हैं और जल्दी हम एक Q&A का वीडियो हाँ पर live session चलाएंगे वो हमारा एक plus study IQ के नाम से blog channel है दोस्तों उसमें हम Q&A की class हम लेगे तो Sunday को हम साइद Q&A ले सकते हैं उसमें आप comment करके दोस्तों पूछ सकते हैं किसी यहाँ पर lab technician से related competition से related आपकी study से related आपके syllabus से related किसी भी परकार कहां सवाल यहाँ पर पूछ सकते हैं comment section में और उसका जबाब दोस्तों हम Sunday को अगर यहाँ पर time रहा तो morning में या evening में हम उस session को लाएंगे और वो session दोस्तों हमारा जो नया channel है plus study IQ block करके है उस channel पर दोस्तों हम वो Q&A के आप question जो पूछेंगे उस पर हम आपको live उस पर जुड़के दोस्तों जवाब यहाँ पर देंगे तो बस यहाँ पर support करें और हमारा जो चैनल है उसको दोस्तों subscribe करके रखें कि उसमें जो next update आए तो आपको यहाँ पर पता चल सकें बस ऐसे ही यहाँ पर सभी का यहाँ पर प्यार बना रहा है और आप सभी लोग support करते रहें और अच्छे वे में बेटर वे में हम समझाने की courses करेंगे पैथो education थोड़े यहाँ पर लेट हो गए अभी यहाँ पर 10 नमबर के question का answer कर रहे हैं कोई नहीं तो थोड़ा time का यहाँ पर issue रहता है तो time से जुड़ना होता है सभी लोग time से जुड़ें और session का यहाँ पर लाव उठाएं दोस्तो और किसी भी परकार के doubt के लिए comment box में आप अभी भी comment करके पूछ सकते हैं कोई भी परकार का यहाँ पर question दोस्तो और आपके लिए दोस्तो 250 most important question का यहाँ पर PDF एक तयार किया है अगर आप group 5 के लिए या कोई another lab technician के competitive exam की तयारी कर रहे हैं तो better preparation और दोस्तो practice के लिए practice करने के लिए जो एक PDF हमने तयार किया है 250 most important question हो का आपके लिए ही तयार किया है इसमें important question for lab technician important question for group 5 के लिए और जो PDF है दोस्तो with answer यह PDF है बहुत ही comparison पर आपको दोस्तो available कराया जा रहा है मात्र 49 रुपीज में आपको इसको लेने के लिए जो process है वो WhatsApp नमबर दिया है दोस्तो 9691345248 पर message कर सकते हैं WhatsApp पर और इसके बाद दोस्तो payment करना आप तो phone पर Google पर किसी भी माध्यम से आप कर सकते हैं और जैसे ही phone पर Google पर पर पैमेंट करेंगे और उसका screenshot लेके आपको WhatsApp पर message कर देना है इसकी इंसोर जैसे ही हमारे पास आएगा दोस्तो कुछ समय के वाद आपको यहापे यह PDF एवेलिबल कराय जाएगा तो practice के लिए दोस्तो अगर आप better way में आपे preparation कर रहे हैं किसी exam को लेके lab technician के competitive exam के लिए जो आने बाला है जो हम session चल रहा है उसका हम schedule upload कर देंगे उसमें 50 most important question हमने सामिल किये हुए 50 question हो का यह session रहेगा कल का तो अभी यहाँ पर clear है दोस्तो एक बार thumbs up करके बता दीजिए clear है फिर हम session को यहीं पर समाप्त करेंगे वस ऐसे ही दोस्तो आपका प्यार और support यहाँ पर करते रहेए आपके लिए better way में और lecture भी यहाँ पर upload करने बाले हैं और सभी यह syllabus को हम कम से कम समय में complete करने की कोसिस करेंगे वस यहाँ पर आपका support चाहिए दोस्तो तो वस session को यहाँ पर share करते रहेए और अब तक अगर session को like नहीं किया है और हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो session को यहाँ पर like कर दे और channel को subscribe करने दोस्तो और किसी भी प्रकार का य में अभी भी पूछ सकते हैं जो भी session से जुड़े हुए और आपको session कैसा लग रहा है उसका feedback भी दोस्तो जरूर देते जाए और हमारा जो Sunday का Q&A का दोस्तो जल्ली हम start करेंगे उसमें आप question करेंगे दोस्तो वो question का answer देंगे और वो नए channel हमारा बना हुआ है दोस्तो प् मिलते हैं next session में कल का दोस्तो timing याद रखना है दोस्तो 9 बज़े session start हो जाएगा जो mission group 5 के लिए हमारा session चल रहा है तो time से join हो 50 most important questions दोस्तो ऐसे ही question आपको exam में लगबक से हम देखने को मिलेंगे तो practice के लिए आपर continue जुड़े रहें आज के लिए इतना ही दोस्तो thank you so much सभी के लिए good night मिलते हैं next session में thank you